आज हम बनाएंगे साबुत काले masoor dal की dal tadka और इसे हम बनाएंगे बिल्कुल ढाबा स्टाइल। काले मसूर की दाल अपने में ही बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होता है, इसलिए इसमें ज़्यादा मसाले की ज़रूरत नहीं पड़ती। बहुत कम मसाले से ही ये बिल्कुल झटपट और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार हो जाएगा। इसे आप कोई इंडियन फ्लैट ब्रेड जैसे कि पूरी, पराठा, रोटी और सादे चावल, ghee rice और jeera rice के साथ बहुत एंजॉय करके खा सकते हैं। पर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, ये मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करते हैं। फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कर दीजिएगा और आपका अपना चैनल salt and turmeric को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। हेलो दोस्तों, salt and turmeric चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी masoor dal dal tadka dhaba style। तो देखिए, एक पतीले में मैंने थोड़ा बहुत तेल ले लिया है और तेल गरम होने के बाद उसमें मैंने black pepper साबुत डाल दिया है और दो इलायची को तोड़ के डाल दिया है और दो लौंग डाल दिया है और इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे। उसके बाद ये देखिए काले साबुत masoor dal, इसको मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रखा था। आप एक घंटा भी भिगो के रख सकते हैं। और देखिए ये कितना नरम हो गया है, प्रेस करने से ये टूट रहा है। तो वो हम अच्छे से धोने के बाद ही भिगोएंगे और उसमें डाल देंगे। उसके साथ हम डालेंगे हल्दी और मिर्ची का पाउडर और नमक बहुत ही कम डालिएगा, क्योंकि कोई भी दाल में ना अगर आप ज़्यादा नमक डाल देंगे तो वो काफ़ी ज़्यादा टाइम ले लेता है बॉईल होने में। तो इसको हम बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे, ये नरम हो जाएगा, गल जाएगा। और दूसरी तरफ देखिए हम एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें बहुत कम तेल ले लेंगे। तेल गरम होने के बाद मैं इसमें थोड़ा बहुत बंद गोभी डालूंगी और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे हाई मीडियम फ्लेम में, ठीक है। इसको हम फ्राई करेंगे हाई मीडियम फ्लेम में और इसको बिल्कुल कैरमलाइज करेंगे। और अगर आप प्याज लहसुन खाते हैं तो इसी टाइम पे आपको डालना पड़ेगा। और सभी प्याज लहसुन और इस cabbage को एक साथ हमें चलाते रहना पड़ेगा हाई फ्लेम में जब तक बिल्कुल कैरमलाइज ना हो जाए। इस तरह से देखिए बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। कैमरे में काला दिख रहा है लेकिन एक्चुअली ये ब्राउन ब्राउन हो गया है। और तभी हम थोड़ा बहुत टमाटर डाल देंगे। मैंने यहाँ पे बड़ा सा एक टमाटर डाला है, आप दो भी डाल सकते हैं, अच्छा आएगा। उसमें थोड़ा बहुत पानी डाल के हम इसको कवर करके थोड़ा कुक होने के लिए छोड़ेंगे जब तक कि ये tomato थोड़ा सा नरम ना हो जाए।
तब तक देखिए हम और एक मसाला तैयार कर लेंगे। ये देखिए अभी हो चुका है, इसको ठंडा होने के लिए छोड़ते हैं। अभी देखिए और एक मसाला हम तैयार कर लेंगे। एक कटोरी में मैं चार से पाँच चम्मच ही ले लूँगी। उसके बाद हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर और हींग डाल दिया है। उसके साथ चीनी, नमक, ये जीरा का पाउडर और थोड़ा बहुत garam masala डाल दिया है और उसको अच्छे से फेंट लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो गया। उसको फूलने के लिए छोड़ देते हैं। अभी ये जो हमने पकाया था ना टमाटर और cabbage, ये ठंडा हो गया है। अभी हम इसको अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। उसी कढ़ाई में मैं क्या करूँगी, तेल डाल दूँगी। अभी हम दाल को पका लेते हैं। चलिए तेल को गर्म होने के लिए हम वेट करेंगे। उसके बाद एक तेज पत्ता डालेंगे और ये जो बंद गोभी और टमाटर का पेस्ट बनाया है वो पूरा डाल देंगे और उसी के साथ जो दही का पेस्ट बनाया था ना मसाले के साथ, वो भी हम डाल देंगे। अभी देखिए ये एक बड़ा चम्मच धनिए का पाउडर भी मैंने डाल दिया। तो इसको हम बिल्कुल चला चला के फ्राई करते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा क्वांटिटी में कम ना हो जाए और तब तक हम चलाएंगे कि ये अपना तेल छोड़ ना दे, तब तक हम इसको चलाते रहेंगे। देखिए हमारा ये मसाला फ्राई हो गया है, बहुत अच्छे से फ्राई हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें जो हमारा दाल बॉईल करके रखा हुआ है वो हम इसमें डाल देंगे। ये बिल्कुल गल गया है, लेकिन फिर भी साबुत दिख रहा है, सेपरेट सेपरेट, तो इसी को हम अभी डाल देंगे। देखिए, और इसको ज़्यादा कुछ करना नहीं है क्योंकि सब कुछ पका हुआ है इस टाइम पे। इसको थोड़ा सा हिलाने के बाद हम इसमें डिज़ायर्ड क्वांटिटी ऑफ पानी डाल देंगे। इसका मतलब हमें जितना भी ग्रेवी चाहिए ना उसके हिसाब से हम पानी डाल देंगे। और इसको बहुत ज़्यादा पानीदार नहीं बनाना है। आप नमक डालिए आपके टेस्ट के मुताबिक। और यहाँ पे मैं थोड़ा बहुत चटपटा बनाने के लिए अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। वो आपकी मर्ज़ी, आप आमचूर पाउडर डालें या खाते वक्त आप उसमें नींबू डालें। नींबू तो और मज़ेदार लगता है। तो हमारी ये dal tadka बिल्कुल रेडी हो गई है। देखा आपने कितना जल्दी रेडी हो गया, ये ज़्यादा पकाना ही पड़ता नहीं है। उसके ऊपर हम डाल देंगे बिल्कुल पतले पतले कटे हुए अदरक और इसको मैं गार्निश कर दूंगी टमाटर से, और आपको जैसे भी गार्निश करना हो आप कीजिए। मुझे तो बिल्कुल ढाबा स्टाइल दिखने का दिखाने का मन था, इसीलिए मैंने ढाबा स्टाइल ही इसको गार्निश किया है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं। ये हमारा डिनर था और ये डिनर हमने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। मैंने कुलचा बनाया था इसके साथ, तो आपको वो बहुत जल्दी ही दिखेगा। देखिए कितना डिलीशियस दिख रहा है, बहुत टेस्टी हुआ था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हुआ था। हमने बहुत अच्छे से एंजॉय किया डिनर।
ये देखिए कितना लाजवाब दिख रहा है। तो आप भी इसको बनाइए और अपना एक्सपीरियंस से शेयर कीजिए मेरे कमेंट बॉक्स में, मुझे बताइए आपका रेसिपी कैसे बना। ये देखिए मैंने कुलचा बनाया था, इसका भी रेसिपी आपको बहुत जल्दी मिलने वाला है। तो आप इसको बना के खाइए और मुझे बिल्कुल बताइए आपको कैसा लगा। Thank you for watching.